बिहार के आंतरिक सुरक्षा विभाग को एक लेटर मिला है जिसको लेकर स्पेशल ब्रांच के आईजी ने पुलिस हेटकौाटर को एक पत्र लिखा है जिसमें इस बात का जिक्र है कि अब जिहादी अपने नापाक मनसूबों को वैव जनरलिज्म के माध्यम से पहला सकते है और इसमें वो मुस्लिम समुदाय के युवक और युवतियों से अपील कर रही है कि वो वैव पोर्टल वैव जनरलिज्म से जुड़ें इस्लामिक ट्रांसलेशन सेंटर पोस्ट में काफी गंभीर बाते निकल कर सामने आई हैं मुजाहिद, उलेमा और उम्राज की बातों को अनुवात कर बिहार की बातों को युवाओं और लोगों तक पहुचाने की अपील की गए इसके बाद अब पुलिस मुख्याल एलर्ट पर है और सभी जलों के एसपी और अधिकारियों को इस बावत एक एलर्ट जारी किया गया है और चली तमाम बातचीत के लिए रितेश लाइफ जुड़गा ऐसे तरह रितेश की तरफ चलेंगे रितेश जिस तरीके से यह सुरक्षा विभाग को लेटर मिला है और इसके बाद आप स्पेशल ब्रांच यह अपने खेत में 2000 मचलियां पाल के हर 6 माईने में 3 लाग तक क क्या कुछ और विस्तार से जानकारी आपके पास है आप बिल्कुल सही कहा और यह पत्र देखिए हमारे पास मौजूद है और पत्र में देखिए कि जो आईजी हैं स्पेशल ब्रांच के उन्होंने लिखा है कि यानि कहीं न कहीं अब यह जो देखिए जो साजिस है यह किस तरह से बिहार में फैलाने की कोशिश हो रही है कि जो भी जिहादी हैं जो भी देश्वीरोधी ताक्ते हैं अब मुस्लिम समुदाय के उन युवा और युवतियों को टार्गेट करने वाले हैं जो पढ़ाई लिखाई में अच्छे हैं जिनको टेक्निकल नॉलेज है और इनके माध्यम से वो अपनी बात को अपनी जिहाद को अब इस कम्मुनिटी में फैलानी की साजिस रच रहे थे लेकिन समय पर ये चिठी जो है वो इस्पेशल ब्रांच के हाथ लगी और उसके बाद जो आईजी हैं उन्होंने फॉरण इस बात की जानकारी जो वरिया अधिकारी हैं उन्हें दी और सभी जो एडीजी हैं उन्हें पत्र लिखा गया है देखिए कि ADG Headquarter को भेजा गया है रेल को भी भेजा गया है इसके अलावा ATS, OPS, Special Branch, Security Special Branch, Law and Order यानि सारे लोगों को अलर्ट पर रखा गया है इसके अलावा सभी जिलों के SPs को अलर्ट पर रखा गया है और Wave Journalism के माध्यम से अब जिहादी जो हैं वो अपनी बातों को फैलाने के साजी स्रच रहे हैं इसमें उन्होंने अपील कि है इस लेटर में इस बात का जिक्र है कि उन्होंने मुसलिम युवक और युवतियों से अपील की है कि वो आएं और इसे जोईन करें और यहां तक कि इसमें इस बात का भी जिक्र है कि इन्हें अच्छी सैलरी पैकेजेज का भी आफर दिया गया है अनि सीधे शब्दों में कहें तो इन्हें पैसे का भी लालच दिया गया है वाकई रतेश तो कुर्ण लाकर कह सकते हैं सही समय पर ये जो पत्र है वो हाथ लग गया ये अपने खेत में 2000 मचलियां पाल के हर 6 माहिने में 3 लाग तक कमा रहे हैं आपको भी करना है इनसे सीखना है तो फ्रीडम आप को अभी डाउनलोड कीजिए